बिहार में शिक्षक नियोजन को लेकर अभियर्थियों का अंदूलन का लगातार चौथा दिन जारी है शिक्षक अभियर्थियों पर गर्दनीबाग में पुलिस ने लाठी चार्ज किया था इस गटा के बाद बिहार में बवाल बढ़ गया है जिसके बाद से विपक्ष का सरकार पर हमला तेज हो गया है तेजस्वी आदव ने नितीश सरकार पर निशाना साथ तेवे कहा था कि बेरोज़गारों पर लाठी चार्ज कर पुलिस बहादूर बनने में जूटी है तेजस्वी आदव अंदोलन कारी शिक्षक अबयर्दियों के पक्ष में उतर गए है अब इसी मामले को लेकर हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतन राम मांजी ने तेजस्वी पर पलटवार किया है मांजी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि शिक्षकों की बहाली नितीश सरकार ने की 4,000 रुपै वेतन से आगे बढ़कर उनको सारी सुविधाएं दी आगे भी कुछ भी उनके लिए होगा वो भी हम लोगी करेंगे वैसे सरकार में रहकर शिक्षकों को वेतन नहीं देने वाला निता बेगुनहा शिक्षक अभियर्तियों को भढ़कागर उनसे कानून जरूर तोडवा रहे है